नमस्कार, News World India देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सृष्टि राय। Bulletin की शुरुआत करते हैं chhattisgarh की बड़ी खबरों के साथ, जहां सेंट्रल पूल में चावल के कोटे में कटौती किए जाने पर मुख्यमंत्री ने केंद्र पर निशाना साधा है। जहां भूपेश बघेल ने कहा है कि केंद्र चावल ले या ना ले, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। हम हर परिस्थिति में किसानों का प्रति एकड़ 20 क्विंटल धान खरीदेंगे। साथ ही राजधानी में चर्चा के दौरान मुख्यमंत्री ने कहा कि हम अपनी घोषणा के तहत 1 नवंबर से धान खरीदेंगे। केंद्र ने चावल का कोटा 86 लाख मीट्रिक टन से अचानक घटा दिया है, अब बारदान भी कम देंगे। आखिर कोटा घटाने के पीछे क्या छिपा है, ऐसा भूपेश बघेल का कहना है। जो चावल नहीं खरीद पा रहे हैं वो धान क्या खरीद पाएंगे। यहाँ धान खरीदने का हल्ला मचाते घूमते हैं। सीएम ने आगे कहा कि पहले भी ये ऐसा कर चुके हैं, ऐसा मतलब कि बीजेपी पर सीएम का ये निशाना था। साथ ही उन्होंने कहा कि तब हमें घाटा सहकर भी खुले बाजार में बेचने को मजबूर होना पड़ा। हमने किसानों को घाटा नहीं होने दिया और बीजेपी को हर बात में राजनीति दिखती है और अब इस मामले में भी सियासत करने लगी है। chhattisgarh के साथ पहले भी यही रवैया बीजेपी अपनाते रहे। मल्लिकार्जुन खड़गे इस समय chhattisgarh दौरे पर हैं। इसी के साथ ही गुरुवार शाम को वो रायपुर एयरपोर्ट पर पहुंचे, जहां उनका भव्य स्वागत किया गया। वहीं आज वो राजनांदगांव में होने वाले भूपेश सरकार के भरोसे का सम्मेलन में शामिल होंगे। खड़गे सोमनी में लगे ग्राम ठेकवा के करीब 12 बजे सभा को संबोधित करेंगे। इसी के साथ ही कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने के बाद खड़गे का ये तीसरा दौरा है। इससे पहले मल्लिकार्जुन खड़गे की सभा जंजी जांजगीर जिले में आयोजित की गई थी। यहां भी वो भरोसे का सम्मेलन में शामिल हुए थे। इसके बाद वो अब रमन सिंह के विधायकी क्षेत्र में पहुंच रहे हैं और राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के साथ मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और पार्टी के तमाम दिग्गज नेता यहां एक साथ दिखाई देंगे। chhattisgarh की राजधानी रायपुर के गुड़ियारी स्थित दही हांडी मैदान में आज मटकी फोड़ प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। पड़ोसी राज्य झारखंड, महाराष्ट्र, ओडिशा और मध्य प्रदेश से भी गोविंदाओं की टोली कार्यक्रम में हिस्सा ले रही है। इसी के साथ ही विजेता टीम को 5.5 लाख रुपए का इनाम दिया जाएगा। आयोजन में हजारों लोगों की भीड़ जुटने की उम्मीद भी दिखाई दी रही है। इसी के साथ ही आयोजन समिति के मुताबिक अब तक 26 टीमों ने रजिस्ट्रेशन करवा लिया है, जो मटकी फोड़ने की कोशिश करेंगे। इनके ऊपर पानी की बौछारें भी डाली जाएंगी, जो कंपटीशन को और अधिक रोमांचक बनाएगी। chhattisgarh की राजधानी रायपुर में एक गाय और इंसान के बीच अटूट रिश्ता देखने को मिला है। हर कोई इसे अपनी आंखों से देखने के लिए पहुंच रहा है। वहां पर ये कहानी पद्मम डाकलिया और चंद्रमणि की है। पंडरी कपड़ा मार्केट में एक शोरूम के मालिक पद्मम के यहाँ रोजाना एक गाय आती है।
जिसे ये प्यार से चंद्रमणि कहकर पुकारते हैं। ये गाय खुद ही शोरूम का दरवाजा खोलती है, बड़े ही आराम से अंदर आती है और दुकान मालिक को एक नजर ढूंढती है, फिर खुद ही गद्दी के ऊपर चढ़कर बैठ जाती है। ये नज़ारा देख लोग वहां पर काफी खुश हैं और इस नज़ारा को देखने के लिए लोग वहां पर खुद मौजूद हो रहे हैं और चंद्रमणि को देखने के लिए काफी उत्साहित भी लग रहे हैं। इस Bulletin में फिलहाल के लिए बस इतना ही। देखते रहिए तमाम बड़ी chhattisgarh खबरों के लिए News World India.